ऑलराइट फ्रेंड्स, तो welcome to the data science course by FlyDeck. इस कोर्स में हम लोग Data Science स्टार्टिंग से लेकर एंड तक हम लोग कवर करने वाले हैं। तो इसमें हम क्या क्या करेंगे, बेसिकली पाइथन से हम सारा का सारा काम करेंगे और डेटा से हम इन्फॉर्मेशन कैसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं वो सारा कुछ हम इस कोर्स के दौरान सीखने वाले हैं। तो चार्ट्स कैसे बनाते हैं, थोड़ा बहुत मशीन लर्निंग का भी इसमें ओवरव्यू जो होगा वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो पाइथन जो है आपको चाहिए रहेगी। पाइथन का एकदम बेसिक जो है मैं आपको नहीं बताने वाला, आपको थोड़ी बहुत पाइथन तो आनी ही आनी चाहिए, ठीक है। उसके साथ साथ हम लोग सारा का काम जुपाइटर नोटबुक पे करेंगे। तो किसी को जुपाइटर नोटबुक नहीं पता तो बेसिकली एक, एक और आईडीई है जिसमें हम लोग अपना data science, machine learning, AI का सारा का सारा काम हम इसमें करते हैं, ठीक है। तो आइए चलिए इसको इंस्टॉल करना देखते हैं और कैसे इंस्टॉल करके हम अपने Data Science की जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं अपने ब्राउज़र पे आ चुका हूँ, यहाँ पे जुपाइटर नोटबुक है, आप लोग देख सकते हैं। मैंने सर्च किया, सिंपली आपको यहाँ पे जाना है जुपाइटर नोटबुक और बहुत ही सिंपल इसको इंस्टॉल करना, बहुत ही सिंपल है। आपको कोई इसको I D Y D इसको इंस्टॉल नहीं करना, बेसिकली आप सारा का सारा काम अपने ब्राउज़र में यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। तो इंस्टॉलिंग जुपाइटर पे क्लिक करोगे तो इंस्टॉलिंग जुपाइटर पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली लिखना है पिप इंस्टॉल जुपाइटर लैब, ठीक है। जुपाइटर लैब लिख के आप कर सकते हो, या बेसिकली वो नहीं करना आपको, इससे जुपाइटर लैब इंस्टॉल होगी। तो जुपाइटर लैब नहीं, हमको जुपाइटर नोटबुक चाहिए, तो simply write pip install Jupyter notebook, ठीक है। तो आप अपने पावर शेल में जाओगे, यहाँ पे सर्च करोगे विंडोज़ पावर शेल, आप सिंपली क्या लिख सकते हो, पिप इंस्टॉल नोटबुक। नोटबुक लिखोगे तो आपका पाइथन का एक पैकेज है जिसका नाम नोटबुक है, वो बेसिकली आपको इंस्टॉल करके दे देगा। मैंने पहले से आपको इंस्टॉल करके रखा हुआ है, इसलिए मेरा सारा का सारा सब कुछ यहाँ पे इशू कुछ नहीं आएगा, ठीक है। अब इसको रन करने के लिए आपको ये वाली कमांड लिखनी पड़ेगी। तो जुपाइटर नोटबुक ये वाली कमांड को कॉपी करें और आपको जाना है अपने पावर शेल पे, यहाँ पे आप इसको पेस्ट कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि ये कमांड चलती नहीं, जैसे मेरी नहीं चल रही है, आपको पाइथन हाइफन एम और नोटबुक लिख देना है, ठीक है। यहाँ से आपकी चीज़ें आपकी काम करना स्टार्ट कर देंगे। तो आपको एक सर्वर मिल जाएगा जिस सर्वर में आपकी नोटबुक जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो ये देखिए आपकी नोटबुक जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। अभी के लिए आपको सिर्फ इतना ही जानना है कि यहाँ तक आपको स्टार्टिंग के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे इसके साथ काम कर सकते हैं और कैसे कैसे हम अपने प्रोजेक्ट्स को बढ़ा सकते हैं, अपने कॉलेज सेमेस्टर के लिए या फन प्रोजेक्ट्स भी जो हमको बनाने होंगे इस कोर्स के दौरान हम लोग सब कुछ सीख लेंगे। तो इस वीडियो में हमने सिर्फ इंस्टॉल किया और मैंने बस आपको इंट्रोडक्शन दिया कि हम लोग क्या सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।